असलाम अलेकुम विडियो आप मेरी पीसी स्क्रीन पे एक पाइप की परफाइल देख रहे हैं यह वाट्साप गुरूब में शेर की गई थी और और वेर्शन किया जाता कि यह परफाइल जो है यह कैसे बनाई जाती है अगर आपको ऐसा कुई data दिया जता है और उसको रेडरा करना आप ने तो आप इसको बढ़ाईजी बीज़े ड ही ड्रा कर सकते है ने जो दिया गया है और यह जो लेबल दिये गया है आप इस के थाप से इसको रेडरा कर mechanics अता सकते हैं यहां पर आप लोग देख सकते हैं का यहां पर देख सकते हैं फिर्ट में यहां बेडिल कलास में ड्यून सैंड जो है वो इसमें दी हुई है तो इसको मैं स्टार्ट करता हूं सबसे पहले इसके हमारे पास इसकी जो है वो लेंथ है जो चैने दी गई है ठीक है तो उसके लिए मैं एक अलाइनमेंट रा करता हूं कि अलाइनमेंट ओके और यहां से मैं एक स्टेट लाइन जो है वो ड्रा कर देता हूं आपके कोई भी अलाइनमेंट हो सकती है यह से समझाने के लिए है कि आपने यह परफाइल कैसे ड्रा करने हैं इस पर आलरड़ी मैं एक वीडियो बना चुका हूं तो शायद उसमें है कि इसको दोबारा पताया जाए तो मैं यहां पर 500 मीटर की एक अलाइनमेंट ड्रा करता हूं ठीक है तो यह मेरे पास अलाइनमेंट आगी है 500 मीटर ठीक है अभी इस पर हमने अपना परफाइल बनाना है सेम रोड की परफाइल की तरह पहले हम इसको देखेंगे कि यहां पर जो है मैं डेटा इंपोर्ट करता हूं पहले मैं लाइनमेंट को स्लेट करता हूं ठीक है उसके बाद यहां पर मैं परफाइल में परफाइल फ्राम फाइल में जाता हूं तो यहां से सबसे पहले मेरे पास जो है वह ग्राउंड का डेटा है ठीक है ग्राउंड ल कि अब ही मैं इसका करा यह यह परफाइल व्यू डॉट घर देता हुआ तो यहां पे यह एलिवेशन बताया जा रहा है ठीक है आप इसको अपने हिसाप से जो है वह कर सकते हैं कम ज्यादा next next ओकी और यहां पर मैं इसका प्रॉफाइल ड्राः कर देता हूं तो आप लोग देख सकते हैं यहां पर हमारी एक ग्राउंड लाइन जो है, वो ड्रा हो गई है, ठीक है, फाइल वी प्रापर्टी, एलिवेशन, तो एलिवेश की मैंने थोड़ी स्टैटिंग की है, ठीक है, इसके बाद हमने अपनी इस पे दूसरी इनवर्ट की जो परफाईल है, वो लानी है, से मैं इस में परफाईल फ्राप फाईल में इनवर्ट लेवल को लेता हूं, open करता हूँ करता हूँ और यहां पर मैं इसको invert level लिख देता हूँ और रूंकरता हूँ तो यहां पर हमारी invert की भी profile आ गई है आप सावर्थ कर सकते था है तो मैं यहां पर इसको design profile का style देता हूँ लिए तो όकि अभी जो है यह हमारा pipe की profile है। ठीक है इसको हमने ऐसे पाइप शो करना है ओके तो तो यहां पर सिंपली मैं क्या करता हूं मैं इस पर फाइल को क्लिक करता हूं और मैं इसको कॉपी कर लेता हूं ठीक है क्रियेट नियू ओके यह कॉपी हो गई है अभी मैं इसकी प्रॉप्टी में जाके इसका नाम चेंज कर देता हूं तो यह मेरा जो है अगर मैं यहां पर इसको कि फाइल भी प्रॉप्टी करूं तो यहां पर यह कॉपी हो गई है तो आप इसको कोई भी नाम दे सकते मैं इसको फाइप टॉप का नाम दे देता हूं और आप यहां से मैं इसको ऑफसेट कर देता हूं आप वहारा यह थ्री एंटर मिटर टाय का पाइप है जस्ट इसको पाइप की तरह शो करने के लिए मैं जस्ट इसको तो आप लोग देख सकते हैं यहां पर यह बिल्कु लेकर फाइप की शेप का बन गया है अभी इसमें हमने इसमें बैंड लगाने है और फाइल विव प्रॉपर्टी ओके बैंड में यह जो पहला बैंड है इसको हमने डिलीट करना है और न्यू बैंड जो आपने करियेट कि इसको लगा देना है यहां पर मेरे पास बैंड अभी नहीं है मैं इंपोर्ट कर लेता हूं ठीक है तो बैंड इंपोर्ट करने का तरीका जो उससे पहले आपकी फाइल से वह नी चाहिए ठीक है मैनेज इंपोर्ट ऑके मैनेज जो आपके आपके वह न्यू एटक है मैने इसरा है दिन्यू आपके आपके रहे लीरा वलका से दो दो टिन्यू आपके लिए कि बैंड हमारा इंपोर्ट हो गया है कि पर्फाइल वू को सेट करना है पर फाइल व्यू प्रापर्टी ओके इसको टेलीट करते हैं और यहां पर आपने जो भी बैंड सेट बनाया हुआ आप इसको ले लिए ठीक है और यहां पर जो है ओके ओके और यहां पर आपका इनवर्ट लेवल और आप लोग देख सकते हैं यहां पर हमारा जो बैंड बन गया है ठीक है और यह आल मॉस्टर उसी की तरह के हमारी जो है पर फाइल करियेट हो बई तो इसी में दूसी जो नेक्स्ट ऑप्शन है कि हम अग्जैक्ट डैटा से और पाइप की ऑप्शन से इसको कैसे कर सकते हैं वो नेक्स्ट वीडियो में मैं इस वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए थैंक यू अलाह आफिस